Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस video में 10 से 12 साल की Girl के लिए patiyala salwar ki cutting सीखेंगे। तो चलिए video शुरू करते हैं। सबसे पहले हम Cutting को पेपर पे समझेंगे और इसी तरह से कपड़े पे कट करेंगे। कपड़े को डबल में इस तरह से फोल्ड कर लेना है। इसके बाद यहाँ से हम बॉटम के लिए कपड़ा फोल्ड करेंगे। आठ इंच यहाँ से कपड़े को फोल्ड करेंगे। इसके बाद हम सलवार की लंबाई का निशान लगाएंगे। सलवार की लंबाई तैयार तैंतीस इंच है तो उसमें हम पाँच इंच बेल्ट तैयार रखेंगे। तो तैंतीस इंच में से हम पाँच इंच माइनस कर देंगे, अट्ठाईस इंच बचेगा। अट्ठाईस में हम एक इंच सिलाई मार्जिन ऐड करेंगे तो उनतीस इंच आएगा। उनतीस इंच का हम नीचे का लंबाई में कली कट करेंगे। इस तरह से उनतीस इंच पे निशान लगाएंगे कपड़े पे और इसकी Cutting कर लेंगे। दोनों कली को साइड से कट करके अलग-अलग कर लेंगे। अब हम बचे हुए कपड़े को इस तरह से रखेंगे, डबल में ही फोल्ड होगा हमारा कपड़ा। इसके बाद हम यहाँ से क्रॉस लेंथ का निशान लगाएंगे छः इंच पे। दूसरे साइड भी हम छः इंच पे निशान लगाएंगे और दोनों निशान को इस तरह से तिरछा मिला देंगे। इसके बाद हम इसकी Cutting कर लेंगे। इस तरह से कट करने के बाद सभी पार्ट को एक साथ रखेंगे। यहाँ से हम दो इंच अंदर निशान लगाएंगे। यहाँ से इस तरह से राउंड में हम ऊपर तक मिला देंगे। इसके बाद हम इसकी Cutting कर लेंगे। इस तरह से ओपन करके हम स्टिच करेंगे। साइड से हम कली को ज्वाइन करेंगे।
इस तरह से दोनों साइड कली को ज्वाइन करना है। बेल्ट की Cutting हम सात इंच लेंगे लंबाई में और चौड़ाई में हिप साइज़ जो है आपका उससे चार इंच एक्स्ट्रा बढ़ा के कट करेंगे और डबल में फोल्ड करके ही बेल्ट को कट करेंगे। इस तरह से डबल में फोल्ड करेंगे और हिप साइज़ का आधा लेके उसमें चार इंच एक्स्ट्रा सिलाई मार्जिन रख के हम बेल्ट की Cutting कर लेंगे। इसी तरह से अब हम कपड़े पे कट कर लेंगे। ये हमने कपड़े पे भी Cutting कर ली है। अगर आप पटियाला सलवार की स्टिचिंग देखना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से देख सकते हैं। इसको स्टिच करने के लिए सबसे पहले हमें बेल्ट तैयार करना होता है। इधर से हम सिलाई लगाएंगे और दो इंच या तीन इंच हम डोरी के लिए यहाँ पे कपड़ा ओपन रखेंगे। इसके बाद हम इधर साइड भी सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद ऊपर से हम इस तरह से कपड़े को फोल्ड करके पूरे बेल्ट में सिलाई लगा लेंगे। बेल्ट तैयार करने के बाद हम कली ज्वाइन करेंगे। सीधी कली को इस तरह से लेंगे, इसको हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद हम सीधे साइड इसको रखेंगे और तिरछी जो कली हमने कट की है इसको भी सीधा साइड अंदर रखेंगे। इस तरह से हम रखेंगे, दोनों सीधा साइड अंदर साइड आना चाहिए। इसके बाद हम इधर से सिलाई लगा देंगे। इसी तरह से दूसरे साइड भी एक कली ज्वाइन कर लेंगे। इस तरह से इधर से भी सिलाई लगा लेंगे। दूसरा पार्ट भी इसी तरह तैयार कर लेंगे। दोनों पार्ट तैयार करने के बाद हम इस तरह से ओपन करेंगे और एक दूसरे पे दोनों पार्ट को रखेंगे, सीधा साइड अंदर रखेंगे। कली ज्वाइन करने के बाद हमें दोनों आसन की तरफ सिलाई लगाना होता है। यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे दोनों साइड इसी तरह से। इसके बाद हम यहाँ से प्लेट्स डालते हैं बेल्ट के साथ अटैच करते हुए। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें।